Welcome back to my channel friends, आप लोग कैसे हैं? ठीक है, आज मैं आपको बताऊंगी कि kachue ki anguthi पहनने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और इन्हें कौन से राशि वाले ना इन्हें पहने। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। जो मेरे चैनल पे फर्स्ट बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें फ्रेंड्स, और जिन्होंने कर रखा है सब्सक्राइब उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। चलो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। फ्रेंड्स, kachue ki anguthi ke fayde, यह पंद्रह यंत्र का प्रतीक माना गया है और पुराणों में कहा गया है कि कछुआ विष्णु भगवान जी का प्रतीक होता है, तो ये बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। kachue ki anguthi लोग पहनते हैं और कछुआ घर में भी रखते हैं, तो इससे धन लक्ष्मी बनी रहती है घर में। और इसे चांदू की चांदू की वस, चांदी की वस्तु में भी और सोने की वस्तुओं में भी धारण किया जा सकता है और इसे मुहूर्त देख के भी फ्रेंड्स पहना जाता है। अगर आपने सोमवार या शुक्रवार को ख़रीदी है ये, तो इसको क्या करना है कि मुहूर्त के हिसाब से पहनो और गंगा जल में डाल लें और उसे फिर उसे अभिषेक करके फिर उसको धारण करें। और यह गुरु की उंगली में पहना जाता है तो जल तत्व माना जाता है और मध्यम उंगली में पहनते हैं तो यह पृथ्वी तत्व माना जाता है और अनामिका उंगली में पहनते हैं तो ये अग्नि तत्व माना जाता है। आप इसमें से चूज़ कर सकते हैं कि कौन सी उंगली में आप पहनेंगे जो आपके लिए फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। और यह सुबह के टाइम पे और या शाम के टाइम पे धारण की जाती है। इससे बहुत अच्छा फ़ायदा रहता है। टाइम को देख के, और शाम को अगर धारण करें तो पाँच से छः बजे, और अगर सुबह के टाइम पे धारण करें तो पूजा नहा के पूजा करके धारण कर सकते हैं आप। और अब हम देखते हैं कि कौन सी चार राशि वाले इसे ना पहने। वृश्चिक राशि वाले ना पहने क्योंकि इसका मंगल बहुत तेज़ होता है, इसलिए बहुत ये कुंडली के अनुसार बहुत दोष होगा और कुंडली के ग्रहण ग्रह जो है होते हैं वो सही महादशा काम नहीं करेगा, तो आपको बहुत हानिकारक पहुंचा सकता है और आपका बिल्कुल भी व्यापार में फ़ायदा नहीं होगा, आर्थिक स्थिति का फ़ायदा नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इसलिए वृश्चिक राशि वाले और मीन राशि वाले और कन्या राशि वाले इसे बिल्कुल भी धारण ना करें, और मेष राशि वाले, ये चार राशि वाले इसे बिल्कुल भी ना धारण करें फ्रेंड्स, बहुत नुकसानदायक हो जाता है और आपका इसे व्यापार और आर्थिक परिस्थितियों से नुकसान होगा, तो इसलिए आप इसे ना पहने चार राशि वाले और कोई भी, क्योंकि आजकल ये बहुत पॉपुलर रिंग मानी गई है तो इसे कोई भी ख़रीदता है और कोई भी इसे धारण कर लेता है। तो फ्रेंड्स ऐसे ना करें और हर राशि वाले पहन सकते हैं, लेकिन जो मैंने आपको चार राशि बताई है वो बिल्कुल भी धारण ना करें फ्रेंड।